हेलो गाइज, कैसे हो आप? दोस्तों Pm kisan yojana के लाभुक को पांच प्रकार का टोटल प्रॉब्लम आ रहा है, जिसकी वजह से काफी किसानों को Pm kisan का पैसा नहीं मिल पा रहा है। तो दोस्तों यदि आपका भी Pm kisan का पैसे रुक गया है या फिर अभी नहीं आ रहा है तो इसका क्या कारण है और इसका सोल्यूशन क्या है, सभी चीजें हम लोग इस वीडियो के माध्यम से जानेंगे। दोस्तों Pm kisan का जो भी प्रॉब्लम है इसको जानने के लिए आपको रजिस्ट्रेशन स्टेटस निकालना पड़ता है और स्टेटस निकालने के लिए आपको रजिस्ट्रेशन नंबर की जरूरत पड़ने वाली है। तो दोस्तों हम लोग ये भी जानेंगे कि बिना OTP का, बिना मोबाइल नंबर का आपको रजिस्ट्रेशन नंबर कैसे मिलने वाला है, सभी चीजें हम लोग इसी वीडियो के माध्यम से। हेलो, मैं हूं किशोर, स्वागत है आपका फिर से एक नए वीडियो के साथ हमारे चैनल Kishor Digital World में। दोस्तों चैनल पर पहली बार है तो Subscribe कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिए ताकि csc और youtube से रिलेटेड वीडियो आपको सबसे पहले मिल सके। चलिए दोस्तों देर न करते हुए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आपको कोई भी ब्राउजर को ओपन करना है, चाहे आपके पास मोबाइल फोन है या फिर डेस्कटॉप है, जो भी है आपके पास कोई भी ब्राउजर को ओपन कर लेना है। उसमें आपको टाइप करना है Pm kisan और आपको सर्च कर लेना है। तो सर्च करने के बाद आपको फर्स्ट वेबसाइट दिख जाएंगे pm kisan dot G O V dot in, इसमें आपको क्लिक करना है। यहाँ पे आपको नीचे बेनिफिशियरी स्टेटस का एक ऑप्शन मिल जाता है, इसमें आपको क्लिक कर लेना है। चूंकि आपको सबसे पहले बेनिफिशियरी स्टेटस पता करना है दोस्तों, यानी आपका स्टेटस क्या है, किस वजह से आपका पैसे रुका हुआ है, उस चीज को हमको जानना है। पहले सबसे पहले हम लोग जान लेते हैं कि स्टेटस कैसे निकालना है। स्टेटस पे क्लिक करते ही दोस्तों यहाँ पे दो ऑप्शन दिया गया है स्टेटस पता करने के लिए। एक है आपका फर्स्ट मोबाइल नंबर और सेकेंड है आपका रजिस्ट्रेशन आईडी, जो कि आपका Pm kisan रजिस्ट्रेशन आईडी है। तो दोस्तों यहाँ पे जो मोबाइल नंबर लगने वाला है वो जो रजिस्ट्रेशन कराते वक्त आपने मोबाइल नंबर दिया था, ये मोबाइल नंबर काफी किसानों के पास अवेलेबल नहीं है। ऐसी स्थिति में दोस्तों हम लोग रजिस्ट्रेशन नंबर से काम चलाने वाले हैं। रजिस्ट्रेशन नंबर कैसे पता करना है इसके लिए अब हम लोग प्रोसेस को जान लेते हैं। रजिस्ट्रेशन नंबर जानने के लिए आपको यहाँ पे राइट साइड में एक ऑप्शन दिख रहे हैं नो योर रजिस्ट्रेशन नंबर, इसमें आपको क्लिक कर देना है। फिर आपको यहाँ पे मोबाइल नंबर फिल कर देना है। तो याद रहे दोस्तों यहाँ पे आपको वही मोबाइल नंबर देना है जो आपने Pm kisan का केवाईसी कराते वक्त दिया था, उसी मोबाइल नंबर को यहाँ पे फिल करना है और गेट मोबाइल OTP पे क्लिक करना है। आपके मोबाइल में OTP गया होगा लेकिन OTP से कोई जरूरत नहीं है, आपको OTP डालने की कोई जरूरत नहीं। नीचे आपको गेट डेटा का ऑप्शन दिख रहा है, आपको सीधा गेट डेटा पे क्लिक करना है। गेट डेटा पे क्लिक करते ही आपका रजिस्ट्रेशन नंबर और आपका नाम यहाँ पे नीचे से हो जाएगा। आपको इस रजिस्ट्रेशन नंबर को लिख के रख लेना है फ्यूचर के लिए, और अभी फिलहाल आपका स्टेटस जानने के लिए यही रजिस्ट्रेशन नंबर का यूज होने वाला है। तो इस रजिस्ट्रेशन नंबर को आप नोट कर लीजिए। और अब हम लोग आ जाते हैं Pm kisan का ऑफिशियल वेबसाइट पे। यहाँ पे आपको बेनिफिशियरी स्टेटस में इसे क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पे रजिस्ट्रेशन नंबर को चूज कर लेना है। रजिस्ट्रेशन नंबर जो आपको वहां पर मिले थे उसको यहाँ पे फिल कर देना है। फिल करने के बाद आपको जो कैप्चा नजर आ रहा है इसको फिल कर देना है। देन आपको गेट डेटा पे क्लिक कर देना। करते ही आपका स्टेटस यहाँ पे दिखने लगेंगे। आपका नाम से लेके आपका Pm kisan का सारा स्टेटस, आपको Pm kisan का कितने किस्त मिला हुआ है वो भी यहाँ पे देखने को आपको मिल जाएगा। तो दोस्तों हम लोग बात कर लेते हैं फर्स्ट प्रॉब्लम जो कि ज्यादा किसानों के साथ हो रहा है, वो है लैंड सीडिंग स्टेटस का नो होना। यदि आपका भी लैंड सीडिंग स्टेटस का नो है दोस्तों तो ये एक प्रॉब्लम है आपका। इसको सोल्यूशन आप खुद से कर सकते हैं, इसके लिए आपको ब्लॉक कार्यालय जाना होगा। तो इसके लिए दोस्तों आपको क्या क्या डॉक्यूमेंट्स की रिक्वायरमेंट होती है वो हम लोग जान लेते हैं। तो फर्स्ट में दोस्तों आपका जो स्टेटस यहाँ पे दिख रहा है इसको एक प्रिंट कर लेना है।
साथ में इसका आधार कार्ड लगा लेना है और जमीन से संबंधित आपका पर्चा जो कि गेंजर पर्चा होगा और उसका रसीद भी लगा देना दोस्तों। और ये टोटल चार डॉक्यूमेंट्स लगा के आपको ब्लॉक कार्यालय में विजिट करना है, सीओ वहां पे आपको एक एप्लीकेशन देना है कि आपका Pm kisan का पैसा रुक गया है। वहां से आपका लैंड सीडिंग स्टेटस को यस कर दिया जाएगा, जो कि आपको दो से चार दिन में या मैक्स आपका दस दिन में हो जाता है दोस्तों। और जैसे दोस्तों आपका स्टेटस यहाँ पे यस हो जाता है लैंड सीडिंग का, आपका Pm kisan का पैसा जो रुका हुआ है और जो पहले से नहीं मिला है सभी जोड़ के आपको एक साथ में मिल जाता है। हम लोग बात कर लेते हैं सेकेंड प्रॉब्लम की। तो सेकेंड प्रॉब्लम जो कुछ किसानों के साथ आ रहा है वो है farmer record has been rejected by PFMS। यदि आपका भी पीएफएमएस से ये प्रॉब्लम आ रहा है तो इसका एक ही समाधान है दोस्तों। तो आपका अकाउंट में आधार नंबर लिंक नहीं होगा दोस्तों, जिसकी वजह से आपका ये प्रॉब्लम आ रहा है। तो सबसे पहले आपको अपने बैंक विजिट करना होगा। किसी भी अकाउंट में आपके पास जो भी अकाउंट है, जो भी अकाउंट को यूज करते हैं, जरूरी नहीं दोस्तों कि आपका Pm kisan का किसी भी अकाउंट में पैसे आ रहा है तो जरूरी नहीं कि उसी अकाउंट में आपको आधार लिंक करना होगा। आप कोई भी अकाउंट में आधार को लिंक कराना होगा, उसमें डीबीटी को ऑन कराना होगा। तो इसके लिए दोस्तों आपको बैंक विजिट करना होगा, बैंक का ब्रांच विजिट करना होगा और वहां से एक आवेदन आपको देना होगा कि आपका अकाउंट में आधार लिंक कराना है और डीबीटी को ऑन कराना है। और जैसे ये प्रोसेस आप पूरा कर लेते हैं, आपका ये प्रॉब्लम सॉर्ट आउट हो जाएगा ऑटोमेटिक, आपको और कुछ करने की जरूरत नहीं है। दोस्तों थर्ड प्रॉब्लम की बात हम लोग अब कर लेते हैं। तीसरा प्रॉब्लम जो किसानों के साथ आ रहा है वो है दोस्तों आधार डेमो ऑथेंटिकेशन स्टेटस का फेल्चर होना या फिर फेल्ड होना। यानी आपका भी यदि आधार डेमो ऑथेंटिकेशन का स्टेटस जो है फेल्ड है या फेल्चर है तो आपको सिंपली क्या करना है दोस्तों, आपका जो यहाँ पे नाम दिख रहा होगा Pm kisan का स्टेटस में, वो नाम आपका आधार से मैच होना चाहिए दोस्तों, ये कंपलसरी किया गया है। यदि आपका स्पेलिंग के साथ मैच नहीं हो रहा है तो आपको इसको सुधार करना है। तो दोस्तों अब बात कर लेते हैं हम लोग कि इसका सुधार कैसे करना है, ये आप खुद से कर सकते हैं। यहाँ पे Pm kisan yojana का जो ऑफिशियल वेबसाइट है इसका होम पेज में आपको ऑप्शन मिल जाता है एडिट आधार फेल्चर रिकॉर्ड, इसमें आपको क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद आपको आधार नंबर चूज करना है, आधार नंबर फिल करना है, कैप्चा डाल के सर्च कर लेना है और आपको यहाँ पे जो आपके आधार में नाम है स्पेलिंग के साथ सही सही यहाँ पे अपडेट कर। अब हम लोग फोर्थ प्रॉब्लम की बात करने वाले हैं दोस्तों। फोर्थ प्रॉब्लम काफी किसानों के साथ ये हो रहा है कि correction is pending at state, यानी उनका स्टेटस चेक करने के बाद ये प्रॉब्लम आ रहा है। तो ऐसी स्थिति में आपको क्या करना चाहिए, तो सबसे पहले आपको एक एप्लीकेशन तैयार करना है और डॉक्यूमेंट्स में आपको वही चारों डॉक्यूमेंट्स लगाना है जो कि मैंने पहले बता दिया था। आपका ये status, Aadhaar card, bank passbook भी आप दे सकते हैं, जमीन का पर्चा और रसीद भी देना है दोस्तों। ये सभी डॉक्यूमेंट्स के साथ आपको एक आवेदन देना होगा और आवेदन को मुखिया जी से सत्यापन करा सकते हैं और सत्यापन के उपरांत आपको ब्लॉक कार्यालय में सीओ ऑफिस में जमा करना है। वहां पे आपको प्रॉब्लम बता देना है कि ये प्रॉब्लम की वजह से आपको पैसा नहीं मिल रहा है। वहां से एक लेटर बनाया जाएगा जो कि डिस्ट्रिक्ट फॉरवर्ड किया जाएगा और डिस्ट्रिक्ट से फिर स्टेट फॉरवर्ड किया जाएगा और वहां से आपका इस प्रॉब्लम का सॉर्ट आउट हो जाएगा। दोस्तों ये सभी प्रॉब्लम से पहले आपको एक चीज और देखना है दोस्तों, जो कि आपका खुद का प्रॉब्लम हो सकता है। यदि आपका स्टेटस में ई केवाईसी डन में नो दिखा रहा है तो सबसे पहले आपको ई केवाईसी कराना होगा दोस्तों। ई केवाईसी जो कि आपका है प्रॉब्लम, ये आपको खुद से करना है। ई केवाईसी के लिए आप कोई भी नजदीकी प्रज्ञा केंद्र में जाके कर सकते हैं या फिर आपके आधार में मोबाइल नंबर लिंक है तो आप खुद से भी कर सकते हैं दोस्तों। तो अब हम लोग जान लेते हैं फाइव नंबर का प्रॉब्लम। दोस्तों फाइव नंबर में यदि आपका कोई भी प्रॉब्लम है कुछ भी प्रॉब्लम है या फिर अकाउंट नंबर से प्रॉब्लम है दोस्तों, काफी किसानों का अकाउंट नंबर में कुछ मिस्टेक होने की वजह से उनको प्रॉफिट नहीं मिल पा रहा है Pm kisan yojana का, या फिर किसी और अकाउंट में उनका पैसा जा रहा है। तो इस प्रॉब्लम का सॉर्ट आउट ऑटोमेटिक हो गया है दोस्तों। अब Pm kisan का पैसा आधार माध्यम से भेजा जा रहा है, यानी Pm kisan का पैसा जो है अब डीबीटी के माध्यम से भेजा जा रहा है, तो अकाउंट के माध्यम से अब भेजना बंद कर दिया गया है। तो ऐसी स्थिति में यदि आपका अकाउंट में कोई प्रॉब्लम है तो उस अकाउंट में पैसा ऑटोमेटिक जाना बंद हो चुका है, यानी उस अकाउंट में अब पैसा नहीं जाएगा। आपके नाम से जो भी अकाउंट में आधार लिंक है दोस्तों, उसमें ऑटोमेटिक पैसा जाना शुरू हो जाएगा। तो इस प्रॉब्लम का सॉर्ट आउट ऑटोमेटिक हो गया है। Pm kisan से रिलेटेड यदि और भी कोई प्रॉब्लम है दोस्तों तो इसके लिए आप कमेंट कीजिए। इन पांच प्रॉब्लम के अलावा यदि और भी कोई प्रॉब्लम आपके साथ हो रहा है दोस्तों, जिसकी वजह से यदि आपका Pm kisan का पैसा रुका हुआ है तो आप कॉमेंट कीजिए, मैं उसका भी समाधान लेके आऊंगा। इस वीडियो में इतना ही। I hope ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहा होगा। वीडियो पसंद आए तो एक लाइक कीजिए, अपने दोस्तों में शेयर कीजिए। थैंक यू, जय हिंद।